बाबा रामदेव बात कह रहा है कि वहाँ मीटिंग में आतंकवाद की बातें सिखाई जाती हैं, तो क्या वो वहाँ उस मीटिंग में बैठे हैं? क्या उनके पास कोई भी प्रूफ है? तो जुम्मा जो होता है लोगों के लिए एक इस्लामिक डे होता है और ईद की तरह उसे मनाया जाता है, उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। यूएपीए के अंदर उनको अंदर डाल देना चाहिए। आपको अपने घर की बहन बेटी बिना कपड़ों के अच्छी लगेगी? क्या आप ऐसे हैं? बाबा रामदेव बौखलाए हुए हैं, इसलिए अब क्या कर रहे हैं, उनका फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हैं वो मुसलमानों के ऊपर, मुसलमान की नमाज़ को लेकर। मुसलमान के घर में बम ही बन रहा है, मुसलमान के घर में ना मिसाइल भी बनते हैं, जैसे कि अब्दुल कलाम आज़ाद, उन्होंने हमें मिसाइल दिया है, वो कोई आतंकवादी तो नहीं थे। अब्दुल गफ्फार खान वो आतंकवादी तो नहीं थे। अच्छे ने अच्छा, बुरे ने बुरा जाना मुझे, जिसकी जैसी फितरत थी उसने वैसा पहचाना मुझे। और ये जो बाबा रामदेव कह रहे हैं कि नमाज़ बंद करा दें, इनके बाप की भी औकात नहीं है कि नमाज़ बंद करा देंगे, ठीक है। साइकिलों पे मठा बेचने वाला आदमी है ये, और इसकी औकात क्या है नमाज़ बंद करा देगा।
अर्श बाबा रामदेव का बयान आया, वो कह रहे हैं कि मुस्लिम जो हैं वो मस्जिद जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं और आतंकवादी और अपराध करते हैं। कैसे कैसे देखती है बयान को?
देखिए, पहले भी जो बाबा रामदेव हैं वो डॉक्टर्स के ख़िलाफ़ भी एक विवादित बयान दे चुके हैं और उसके बाद उन्होंने जो है कोविड कोविड की जो वैक्सीन आई थी उसको लेकर भी उन्होंने विवादित बयान दिया। लेकिन मुझे आ, मेरा सवाल ये है कि क्या जब वहाँ पर नमाज़ होती है जुमे के दिन, या वैसे तो नमाज़ रोज़ ही होती है, लेकिन ख़ासकर जुमे के दिन आ, एक जुम्मा जो होता है लोगों के लिए एक इस्लामिक डे होता है और ईद की तरह उसे मनाया जाता है, तो उस दिन खुतबा होता है, खुतबे में रिलीजियस बातें बताई जाती हैं।
मीटिंग होती है क्या
किस तरह की मीटिंग होती है
आतंकवाद से रिलेटेड?
आपने सुनी है?
सनातनी बेटियों को पटाओ, लव जिहाद करो, आतंक फैलाओ।
ये तो ये तो जो हिंदू महासभा होती है वहाँ होती है कि आप जाइए मुसलमान लड़कियों के साथ जो अफेयर चलाइए, उनको अपने घर की बहू, उनको अपनी बीवी बनाइए, शादी करिए और फिर छोड़ दीजिए। ये मुसलमानों में कहीं नहीं होता, वहाँ तो इस्लाम की बातें सिखाई जाती हैं। और जो शख्स, चाहे वो बाबा रामदेव हैं या कोई भी है, वो ये बात कह रहा है कि वहाँ मीटिंग में आतंकवाद की बातें सिखाई जाती हैं, तो क्या वो वहाँ उस मीटिंग में बैठे हैं? क्या उनके पास कोई भी प्रूफ है इस तरह की बात करने का? इस तरह के ये बहुत गलत बात है, इस तरह का विवादित बयान देना, वो भी किसी धर्म के लिए जो कि हमारा संविधान भी हमें नहीं देता है। इस तरह की इजाज़त
तो क्या कार्रवाई नहीं होनी चाहिए रामदेव पे?
बिल्कुल होनी चाहिए। उनको आईपीसी 295 ए के तहत उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए और यूएपीए के अंदर उनको अंदर डाल देना चाहिए, जैसा कि हमेशा हर एक मुस्लिम के साथ होता है कि जब भी कोई इस तरह का विवादित बयान दे देता है, या फिर ये देखिए दानिश, ये एक ऐसी बात हो गई, दो धर्मों के बीच में दुश्मनी पैदा करना। अगर कोई भी शख्स दुश, दो धर्मों के बीच में दुश्मनी पैदा कर रहा है, यानी कि देश में अशांति का माहौल बनाना चाह रहा है, लड़ाई का माहौल बनाना चाह रहा है, तो मुझे लगता है उसको ना सबसे पहले उसको अंदर करना चाहिए।
Baba रामदेव महान आदमी है, संस्कारी आदमी है, देश के बड़े विद्वान है, उनका मुकाबला कहाँ करेंगे आप लोग?
अच्छा, वो बहुत संस्कारी आदमी है, तभी वो कहते हैं कि मुझे अपने देश की बहू बेटियां, माँ बेटियां जो है वो बिना कपड़ों के अच्छी लगती हैं। कौन ऐसा? आप ऐसे हैं कि आपको अपने घर की बहन बेटी बिना कपड़ों के अच्छी लगेगी? क्या आप ऐसे हैं?
नहीं, उन्होंने महिला के बारे में बोला था,
तो महिलाएं होती है, महिला तो बेटी जो होती है वुमेन होती है ना, लड़की होती है, तो लड़की
उनकी नज़र कुछ अलग मसला होगा, कुछ और कहना चाह रहे होंगे।
सुनिए, पहली बात तो ये है, जिन लोगों, जो लोग खुद रंडवे हैं ना, जिनकी खुद शादियां नहीं हुई हैं, उनको औरतों की इज्जत का कुछ नहीं पता, ठीक है। वो असल में उल्टे सीधे बयान देकर ना अपना फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं।
तो संतों के बारे में आप किस तरह की बातें कर रही हैं?
देखिए, बाबा रामदेव को मैं संत तो नहीं कहूँगी, उनको मैं एक जो है बिजनेसमैन कहूँगी, जो अपने patanjali को, मतलब सॉरी मुतांजलि नाम के जो उनका एक प्रोडक्ट बेचते हैं, जो उन्हें एक मुतांजलि नाम की उन्होंने कंपनी स्टार्ट की हुई है, उसके बाद उन्होंने एक धर्म की कंपनी भी स्टार्ट कर रखी है कि जब मन चाहेगा वो आएंगे, फील्ड में उतरेंगे। क्योंकि ये जो बात निकली है ना, ये अडानी जो हैं, जो अडानी इन्होंने धोखेधड़ी करके गए हैं ना, उसमें बाबा रामदेव के भी स्टॉक्स थे, वो डूब गए, तो बाबा रामदेव बौखलाए हुए हैं, इसलिए अब क्या कर रहे हैं, उनका फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हैं वो मुसलमानों के ऊपर, मुसलमान की नमाज़ को लेकर। क्या किसी के पास भी यह हक है कि किसी भी धर्म को, मैं किसी हिंदू की बात नहीं कर रही हूँ, मैं किसी भी धर्म की बात कर रही हूँ। देश जो है ना, यहाँ पे कई धर्मों का ये एक गार्डन है जहाँ पर हर धर्म का इंसान रहता है और हर धर्म को जो है फॉलो करता है इंसान अपनी मर्ज़ी से, जो जिस धर्म में चाहे उस धर्म को फॉलो कर सकता है, जिस तरह से चाहे उस तरह से फॉलो कर सकता है, जो कि आर्टिकल 25 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहता है।
तो राम तो रामदेव को ये ज्ञान कहाँ से आया कि वहाँ आतंकवाद फैलाया जाता है, नमाज पढ़ते हैं जो आतंकवाद आतंकवाद बनते हैं?
असल में क्या है ना, आपने पिछले दिनों सुना होगा हिंदू महासभा में ये कहा गया था कि आप अपने घर में छुरियां तैयार रखिए, आप अपने घर में तलवारें तैयार रखिए। आपने एक शेर सुना होगा, अच्छे ने अच्छा, बुरे ने बुरा जाना मुझे, जिसकी जैसी फितरत थी उसने वैसा पहचाना मुझे।
तो नमाज बंद नहीं होगी।
नमाज़ क्यों बंद होगी? नमाज़ कैसे बंद हो सकती है? ये तो कॉन्स्टिट्यूशन राइट है, ये तो एक मतलब हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। जो भी इस देश में रह रहा है, जो भी भारत का नागरिक है, वो अपने रिलीजन को जिस तरह चाहे प्रैक्टिस कर सकता है। इसमें बाबा रामदेव या फिर pm modi आएंगे या फिर कोई फला फला इंसान आएंगे और वो आके कहेंगे नमाज़ बंद कर दो, नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। और उनको ये मुझे लगता है कि सुप्रीम,
लेकिन मुसलमान मुसलमान जो युवा है उनके अंदर भी बहुत तरीके की कमी देखी गई है कि हिंदू लड़कियों को उसको उनको पटाते हैं, फंसाते हैं, उनसे जो है शादी करते हैं, फिर धर्म परिवर्तन करवाते हैं, फिर उसके बाद आफ्ताब जैसे लोग आते हैं, हिंदू बेटी के यहाँ पैंतीस टुकड़े कर देते हैं।
फंसाते हैं, पैंतीस टुकड़े होते हैं।
देखिए मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, अगर आप आफ्ताब का नाम ले रहे हैं, बेशक ये नाम एक मुस्लिम नाम है आफ्ताब, बट आफ्ताब पूने वाला, he is not a Muslim guy, he is a Parsi, ठीक है। वो एक पार, पारसी रिलीजन से बिलोंग करता था, वो मुसलमान नहीं था। और उन दोनों के बीच के क्या कॉन्फ्लिक्ट्स थे ये बात हम भी नहीं जानते, ये बात आप भी नहीं जानते। हमारे देश में ना जब 2014 के बाद से एक ये ना रिवाज हो गया है कि ज़रा सा भी देखा कोई मुस्लिम नाम है आफ्ताब, सीमा, राजेश रा, और जो है रमेश या फिर गीता, सीता, राम रहीम, ऐसे करने लगते हैं। तो उनमें क्या ना वो एक दूसरे को सिर्फ हिंदू मुस्लिम धर्म, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम ही करते रहते हैं। तो आफ्ताब का श्रद्धा से क्या मसला था, उन लोगों के बीच क्यों झगड़ा हुआ, क्या लड़ाई हुई, ये बात तो आफ्ताब अच्छे से जानता है और जो श्रद्धा चली गई है वो जानती है।
लेकिन एक चीज है कि अगर कोई अगर कोई मुस्लिम युवा किसी हिंदू लड़की से शादी कर कर के लाता है तो आप लोग खुशियां मनाते हैं, जश्न मनाते हैं, मनाते नहीं मनाते हैं? क्यों मनाते हैं?
देखिए, जश्न हम नहीं मनाते, जश्न वो मनाते हैं जिनको उनकी मोहब्बत मिल जाती है।
शादी में जश्न होता है क्या?
Right to life and right to choice, ये हर इंसान का हक है, ये आपका भी हक है, ये मेरा भी हक है, ठीक है। अगर कोई भी बंदा या बंदी वो हिंदू मुस्लिम हिंदू कम्युनिटी में जाकर शादी करना चाहते हैं या मुसलमान हिंदू से शादी करना चाहते हैं, that is not our concern, ठीक है। ये उनकी अपनी पर्सनल चॉइस है, उनको राइट टू लिबर्टी है। आप और मैं कौन होते हैं उनको मना करने वाले कि नहीं आप हिंदू से नहीं हैं तो हिंदू से ही शादी करें या मुसलमान है तो मुस्लिम से शादी करें।
कोई मुस्लिम लड़की अगर अगर कोई मुस्लिम लड़की हिंदू लड़के से शादी करती है तो आप उसको बर्दाश्त करेंगे?
देखिए, हिंदू लड़की मुस्लिम से शादी करे, मुस्लिम लड़की हिंदू से शादी करे, अनटिल एंड अनलेस उनकी शादी से हमारे समाज पे कोई गलत असर नहीं पड़ रहा है तो हमें क्यों प्रॉब्लम होगी? वो लोग अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजार रहे हैं, उनकी अपनी पर्सनल लाइफ है, उन्होंने क्या सोच के एक दूसरे को कबूल किया है, तो ये इसमें हम लोग दखलंदाजी देने वाले कोई भी नहीं है। जब मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी? मतलब क्यों हमें इंटरफेयर करना, हम अपने काम से।
काजी काजी क्या का, काजी तो फतवा जारी कर देता है।
देखिए, काज मौलाना हो, पंडित हो, इनके पास फालतू की बकवास करने के अलावा कोई भी काम नहीं है। बिना सोचे समझे लोग फतवे जारी कर देते हैं। अगर हम मुस्लिम की बात करें तो मुख्तार अब्बास नकवी जी हैं, उन्होंने भी नॉन मुस्लिम लड़की से शादी करी और पता ना जाने कितने ऐसे मंत्री हैं जिनकी हिंदू बेटियां मुस्लिम के घर में हैं, मुस्लिम बेटियां हिंदू के घर में हैं, एक दूसरे में ये लोग रिश्तेदारी कर कर बैठे हुए हैं, दामाद जो है दामाद बहुएँ बने हुए हैं, तब तो कहीं जिहाद नहीं आता, तब तो कहीं हिंदू मुस्लिम नहीं आता। क्यों? उनको क्या राइट मिले हुए हैं कि वो लोग कर सकते हैं? और एक आम आदमी जो किसी पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग नहीं करता।
तो भाजपा के नेता है जिसकी बात कर रहे हैं, बड़े नेता है, उनका मुकाबला कहाँ आप लोग करेंगे? वो उन
देखिए, भारत का भारत भारत के वो नेता हों या भारत के वो एक आम नागरिक हों, कानून सबके लिए बराबर है।
हम्म
ये कानून किसी की ज़ाती प्रॉपर्टी नहीं है कि आप जैसे चाहेंगे जिस तरह से चाहेंगे उस कानून को जो है फॉलो करेंगे। आप कानून जिस तरह से आप उसी तरह से फॉलो करोगे ना उसे, कानून को कानून की तरह ही तो देखोगे। कानून की नज़र में हर आदमी, चाहे वो किसी कोई वीआईपी है, वीवीआईपी है या फिर कोई कॉमन मैन है, सब इक्वल हैं।
हम्म।
तो इस तरह की बातें करना कि हम वो नेता हैं तो वो शादी कर सकते हैं हिंदू से और हम नहीं, हम कॉमन मैन हैं, हम नहीं कर सकते, नहीं, राइट टू लाइफ उनके पास भी है, राइट टू लाइफ हमारे पास भी है।
एक चीज बताइए, आप मुस्लिम आप मुस्लिम हैं, एक आरोप लगता है कि मुस्लिम जो है अपने घरों में बम बनाते हैं, आतंक फैलाते हैं, तो आपने सीखा है बम बम बनाने के लिए? ट्रेनिंग ली है कोई?
देखिए, ये ट्रेनिंग कौन देगा? और आपने देखा कि आप इस तरह की बातें इस कैमरे पर कर रहे हैं मुझसे। आप एक बात बताइए, जिसने भी आप जिसके बिना पर आप ये बात कर रहे हैं, क्या उन्होंने बम बनते हुए देखा है कभी? क्या वो किसी जो एक एक घर जा जा कर देखते हैं कि मुस्लिम मुसलमान के घर में बम ही बन रहा है? मुसलमान के घर में ना मिसाइल भी बनते हैं, जैसे कि अब्दुल कलाम आज़ाद, उन्होंने हमें मिसाइल दिया है, वो कोई आतंकवादी तो नहीं थे। अब्दुल गफ्फार खान वो आतंकवादी तो नहीं थे।
खान अब्दुल गफ्फार खान।
बिल्कुल, खान अब्दुल गफ़्फ़ार का नहीं आ, कोई आतंकवादी नहीं थे, ठीक है। वो ये तो सब फ्रीडम फाइटर है। हमारे देश की धरती में जो खून, जितना लहू किसी हिंदू फ्रीडम फाइटर का है, उतना ही खून जो है ना एक मुस्लिम फ्रीडम फाइटर का भी उतना ही खून है। उतने ये मुल्क जो है किसी हिंदू, किसी मुस्लिम या किसी क्रिश्चियन या किसी सिख का नहीं है। ये मुल्क जो है ना ये हम सब का है। किसी के बाप की ये ज़ाती प्रॉपर्टी नहीं है, ना मेरे बाप का है, ना ही किसी हिंदू के बाप का है। ये ये किसी के बाप का नहीं है, ये सबका देश है और सबको पीसफुली और यूनिटी के साथ और मोहब्बत के साथ रहने का यहाँ हक है। वो जैसे चाहे जिस रिलीजन का है उस रिलीजन को फॉलो कर सकता है। और ये जो बाबा रामदेव कह रहे हैं कि नमाज़ बंद करा दें, इनके बाप की भी औकात नहीं है कि नमाज़ बंद करा देंगे, ठीक है। साइकिलों पे मठा बेचने वाला आदमी है ये, ये ये नमाज़ नहीं, इसकी औकात क्या है नमाज़ बंद करा देगा।
इसके साथ पूरा समाज है, सरकार है, लोग इसके पास है, संगठन है, इसके साथ जो है क्या नाम है सौ करोड़ हिंदू हैं, आपके पास क्या है?
उसके बाद सौ करोड़ हिंदू हैं, वो अपने हिंदू भाई बहनों का भी नहीं है। असल में जितनी पढ़ी लिखी जनरेशन है, वो चाहे नॉन मुस्लिम्स की हो चाहे वो मुस्लिम्स की हो, उनको सबको पता है ये एक पॉलिटिकल एजेंडा है।
हम्म,
अभी आपने देखा पठान को लेकर उथल पुथल मची हुई थी पूरे देश में, हुई ना पठान रिलीज़, किसी ने कुछ बिगाड़ा?
हम्म,
आपने फुटेज भी देखे होंगे, वीडियोस भी देखे होंगे, तमाम लोग डांस कर रहे थे उसी गाने पे जिस गाने पर बवाल मचा हुआ था, ठीक है।
हम्म।
अभी आया नमाज का मामला, पहले कहाँ हिंदू, हिंदू तब भी साथ नहीं थे, हिंदू आज भी साथ नहीं। आपको ऐसा लगता है कि हिंदू उनके साथ, वो उनके ना बड़बोलापन है कि हमारे साथ ये है, हमारे साथ वो है। असल में वो लोग अकेले हैं और उनका काम है सिर्फ भौंकना, वो सिर्फ भौंक रहे हैं। थोड़े दिन में ये भी चुप हो जाएंगे।
आप नमाज पढ़ती हैं?
बिल्कुल पढ़ते, क्यों नहीं पढ़ेंगे नमाज भाई?
तो फिर आप पाप क्यों करते हैं नमाज पढ़ के?
कौन सा पाप करा?
बाबा रामदेव कह रहे हैं कि ये लोग नमाज पढ़ते हैं, उसके बाद भी ये लोग कुछ भी करते हैं, यानी कि पाप करते हैं ये लोग।
अच्छा, कौन होते हैं वो ये डिसाइड करने वाले कि मैं पाप करती हूँ या फिर नहीं करती हूँ? ये मेरा और ऊपर वाले का ज़ाती मामला है। वो कौन होते हैं? वो पाप तो वो कर रहे हैं, जैसे वो किसी बिकनी वाली लड़की को देखते हैं, नंगी औरतों को देखते हैं, वो जो है उनकी आंखें एकदम चार हो जाती हैं, वैसे उनकी आंखें डेढ़ आँख हैं उनकी, बस खाली उन्हें दिखाई नहीं देता।
तो क्या कहेंगे बाबा रामदेव को?
तो क्या जो है उनकी आंखें हैं ये, उनका ये उनका संतपन है। अगर जो संत होते हैं ना, जैसे संत का काम है धार्मिक चीज़ों को फैलाना, पीस की बात करना, यूनिटी की बात करना, मोहब्बत की बात।
तो क्या है बाबा रामदेव?
बाबा रामदेव जो है ना, वो एक फ़र्ज़ी आदमी है, ठीक है, जो अपने आप को बचाने के लिए कभी तो शलवार पहन के भाग जाते हैं, ठीक है। अब वो नमाज़ बंद करने की बात कर रहे हैं। नमाज़ कोई नहीं बंद कर सकता, वो एक फ्रॉड आदमी। आप अपना क्यों वक्त बर्बाद कर रहे हैं उनकी खबरें कवर करने में, उनको क्यों इतना लाइमलाइट में ला रहे हैं? वो यही तो चाह रहे हैं इस टाइम।
गुरुग्राम में भी जो है अभी कुछ दिन पहले मामला ये चला था नमाज को लेकर के, जो है जगह जगह पे जो है क्या नाम है लोगों ने विरोध प्रदर्शन भी किया था, नमाज भी रोका गया था, azaan पे जो है पाबंदी भी लगाने की बात हो रही है, तो उसको आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, azaan को पाबंदी, azaan पे पाबंदी लगाना, Quran में जो आयतें हैं उनको बदलवाना, ये मुसलमान जो है ना इस टाइम सर हमारी जो मौजूदा सरकार है उसको ऐसा लगता है कि जो मुसलमान है ना वो जैसे आप देखते नहीं किसी सब्ज़ी में तड़का लगाना होता है तो हम हीरा जींक का इस्तेमाल करते हैं ना, इसी तरह से मुसलमानों को ला दिया। अगर कुछ फीकापन लग रहा है ना दुनिया में, लग रहा है मज़ा नहीं आ रहा, चलो कुछ नया करते हैं, कुछ नहीं करते, मुसलमानों का मुद्दा उठा के ले आते हैं, कुछ चटपट चटपटा होगा फिर ज़िंदगी में। और फिर उसी चीज़ को लेकर आप लोग क्या करते हैं, बार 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 इंटरव्यू, उसने ऐसा कह दिया, उसने ऐसा कह दिया, उसने ऐसा कह दिया। क्या आप कभी भी आपने अपनी बातें बेरोज़गारी पर करी हैं? क्या आपने जो है सवाल कभी सवाल जो है बेरोज़गारी पर करा, पढ़ाई पर करा, अस्पताल की जो हालात हैं उन पर करा, जो हमारे देश की अर्थव्यवस्था है उस पर करा?
नहीं, हम तो सवाल थे
क्या जो अभी मौजूदा बजट आया है उसमें माइनॉरिटीज़ के लिए क्या क्या फ़ायदे दिए गए हैं, क्या उस पर करा? क्या गरीब इंसान पे कितना बोझ पड़ेगा, क्या आपने उस पर करा? एक बार भी कोई बात करी?
चलिए आखिरी सवाल लेंगे, बाबा रामदेव पे कार्रवाई होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए?
बिल्कुल होनी चाहिए, बाबा रामदेव पे कार्रवाई होनी चाहिए। और बाबा रामदेव जैसे लोग जो अपने आप को योग गुरु बताते हैं, योगा जो है ना उनसे पहले भी था, वो कोई नए योग नहीं आए।